नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A2ZEPathshala पे। आज मेरे साथ में आप UPSSSC PET के लिए जो है भारतीय इतिहास के सिलेबस में हमें दे रखा है मौर्य वंश और samratashok के बारे में स्पेशली हमें उसमें पढ़ना है, जिसमें जो है आज के लेक्चर में मैं जितना भी इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं सभी चीज़ें आपको बता दूंगा। जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा EXAMS में पूछी गई चीज़ें हैं, जो भी बातें हैं, उनको मैंने इस लेक्चर में अपने शामिल कर लिया है पॉइंट को। ठीक, अब इसमें से कोई भी चीज़ जो है नहीं छूटेगी, जहाँ तक मेरी उम्मीद करता हूँ कि कोई भी चीज़ आपकी बाहर से इससे नहीं आएगी, इसमें से सारे पॉइंट आपके कवर हो जाएंगे। चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और किसी को शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा, किसी ना किसी ग्रुप में आप जो शामिल होंगे उसमें शेयर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानना चाहिए हमें कि मौर्य साम्राज्य, मौर्य साम्राज्य शुरू कब से हुआ, इसकी जो है स्थापना किसने की और इस कैसे स्थापना हुई। तो इनसे पहले जो है नंद वंश का शासन चल रहा था, नंद वंश का शासन चल रहा था। नंद वंश का आखिरी जो है शासक जो था उसका नाम था धननंद। धननंद इसका आखिरी शासक था। यह जो है अंतिम शासक था। सिकंदर ने भारत के पर आक्रमण किया उस समय पर, तब यह जो है मगध का शासक था, मगध का शासक। और इसी समय पर जो है इनकी हत्या जो है, धननंद की हत्या जो है कर दी थी किसने, चन्द्रगुप्त मौर्य ने। सिकंदर के आक्रमण और नंदवंश के पतन के बाद जो है म-, मगध में मौर्य वंश ने अपना राज्य स्थापित कर लिया। देखिए जब ये मगध में धननंद का शासन था, फिर इनकी हत्या कर दी, तब फिर जो है इस पर जो है शासन किसने किया, मौर्य वंश ने फिर शासन करना शुरू कर दिया। सिकंदर के आक्रमण के बाद चन्द्रगुप्त मौर्य जो है, ये जान लीजिए कि सिकंदर के आक्रमण के बाद जो है चन्द्रगुप्त मौर्य ने किसकी सहायता से इनकी हत्या और ये सारी रणनीति मंग-, बनाई थी, वह चाणक्य की सहायता से इन्होंने नंदों को हराया था। चाणक्य की सहायता से, चाणक्य की सहायता से इन्होंने हराया था। ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन आपसे कि किसकी सहायता से हराया था, तो चाणक्य की सहायता से इन्होंने हराया था। ठीक, चाणक्य ने इनकी जो है बहुत ही ज़्यादा सहायता की थी। अब ये जानते हैं, आपको एक बात बता दें, चन्द्रगुप्त मौर्य ने स्थापना की, ये पूछा जाता है आपसे। यूनानी एवं रोमन लेखक थे, कौन कौन, यूनानी और रोमन लेखक, ये बहुत सारे लेखक थे जो जिससे हमें इनके बारे में जानकारियाँ मिलती हैं। प्लूटार्क एक का नाम था, दूसरा नाम स्ट्रैबो और टॉलेमी, फिर उसके बाद डायोडोरस और कर्टियस, फिर एरियन, जस्टिन, ये सब जो हैं यूनानी और रोमन लेखक हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट जो था वो था ये मेगस्थनीज, ठीक, इनके बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्वेश्चन आते हैं इन्हीं से ही रिलेटेड और इन्हीं की ज़्यादातर बातें जो हैं हम इनके बारे में जानते हैं। ये जो है इनके मौर्य वंश के शासन के बारे में सबसे ज़्यादा इन्हीं के द्वारा बताई हुई बातों को इतिहासकार सबसे ज़्यादा माना जाता है। इन्होंने जो है मेगस्थनीज जो था वो किसका था? सेल्यूकस का राजदूत था, यह यह राजदूत था, ठीक। ये भी पूछा जाता है कि ये किसका राजदूत था, कि ये सेल्यूकस का राजदूत था। और इसने जो है एक इंडिका नामक बुक लिखी, ये बुक लिखी थी पुस्तक, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम इंडिका था। ये पचासों बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, आप जानते हैं। इसमें से इसी बुक की ही सहायता से हमें जो है सबसे ज़्यादा मौर्य साम्राज्य के बारे में पता चलता है कि वहाँ पर कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें होती थीं। अब आगे इसके बाद आती है बारी चंद्रगुप्त मौर्य ने के प्रारंभिक जीवन के बारे में ज़्यादा जानकारी हमें नहीं प्राप्त होती है, क्योंकि उस टाइम पर जो है यह मेगस्थनीज जो था वह नहीं था। उसके बाद में जब ये आया है तो उसने बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं, तो इसके बारे में ज़्यादा जानकारी हमें मिल जाती है। चाहे प्रारंभिक जीवन के बारे में इनकी जानकारी नहीं मिलती है। चंद्रगुप्त मौर्य को जो है चाणक्य, चाणक्य का और भी नाम पूछा जाता है। चाणक्य का और नाम था विष्णुगुप्त भी नाम से इनको जानते हैं। इन्होंने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी थी, बहुत बार पूछा जाता है चाणक्य, इनका नाम और था विष्णुगुप्त। फिर उसके बाद में एक और नाम था कौटिल्य। ये सब जो है आपसे पूछा जाता है, ठीक। इन्होंने जो है इनको शिक्षा दी थी राजकार्य की, इन्होंने इनको शिक्षा दी, शिक्षा राजकार्य की, कार्य की शिक्षा दी थी, ठीक। ये चीज़ हो गया। चंद्रगुप्त को यूनानी ग्रंथों में क्या कहा जाता है? सेंड्रोक्स। ये जो है यूनानी ग्रंथों में इनका नाम जो है ये बोला जाता है। यूनानी ग्रंथों में इनका उल्लेख है, वहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रो सेंड कोट्स कहा जाता है, ठीक। चंद्रगुप्त मौर्य का फिर जो है क्या होता है, इनको जो है मगध का शासक जो है तीन सौ बाईस, तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में मगध का शासक ये बना था, मगध का शासक बना। ये सभी चीज़ें जो हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक। फिर उसके बाद इसका जो शासनकाल है वो कब तक चला? शासनकाल, इनका शासनकाल 322 ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक इनका शासनकाल चला इसके बीच में। फिर उसके बाद में जानते हैं इनका जो है सेल्यूकस के विरुद्ध जो है युद्ध हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य का सेल्यूकस के विरुद्ध युद्ध हुआ, उसमें जो है सेल्यूकस जो है पराजित हो गया, विरुद्ध युद्ध किया और सेल्यूकस जो है पराजित हुआ। उसने फिर उसके बाद में एक संधि की इनके साथ में, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में। क्या संधि की? इसने जो है कुछ एरिया जो है, कुछ जगहें जो हैं जिनका नाम था, ये जानते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं अलग कलर से, इनको लिख लीजिएगा चाहे तो अपने पास में, ठीक। एक नाम था एरिया, इसको हेरात कहते थे, हेरात, ठीक। फिर दूसरा था नाम अराकोसिया, इसको कंधार कहते थे, कंधार, ठीक। फिर उसके बाद में तीसरा था पेरोप निसडाई, इसका नाम था काबुल, काबुल नाम से इसको जानते हैं, ठीक। और फिर था एक जेंड्रोसिया, ठीक। ये सब जो हैं इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिया। और साथ में एक और काम किया, क्या? अपनी एक पुत्री का विवाह, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में एक पुत्री का विवाह हारने के बाद में इन्होंने यह संधि में यह काम किए, ये एरिया दे दिए एक दो तीन और चार, उसके साथ में एक पुत्री भी, जिसका विवाह जो है इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ में कर दिया। इसके बाद में जो है चंद्रगुप्त मौर्य के पास में अपना जो ये दूत था सेल्यूकस, यह जो है इन्होंने सेल्यूकस ने अपने दूत को मेगनथीस, जो इधर बताया था आपको यहाँ पर, ये मेगनथीस को इन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। फिर जब इसने इसको दरबार में भेजा तब उस समय जान लीजिए उसी टाइम पे ही सुराष्ट्र या सौराष्ट्र प्रदेश, सौराष्ट्र, सौराष्ट्र प्रदेश में वैश्य पुष्य गुप्त चंद्रगुप्त के राज्यपाल के रूप में कार्य करता था। और उसी ने ही एक बार क्वेश्चन आया हुआ है कि सुदर्शन झील का किसने निर्माण कराया था, सुदर्शन झील, ये भी आपका एक बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ। ये इसका नाम था पुष्यगुप्त चंद्रगुप्त, ठीक। जिसने जो है यह जो है राज्यपाल था सौराष्ट्र का, ठीक, सौराष्ट्र का राज्यपाल था। इसने जो है सुदर्शन झील का निर्माण कराया था। फिर आखिरी टाइम पे जो है चंद्रगुप्त ने जैन मुनि भद्रबाहु से शिक्षा प्राप्त कर जीवन के अंतिम दिनों में जाकर कर्नाटक के श्रवण बेला बेलगोला में जैन धर्म स्वीकार कर लिया था। ये चीज़ भी आपसे पूछी जाती है कि अंतिम समय में जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन सा धर्म स्वीकार किया था, तो कहाँ पर? श्रवणबेलगोला में जैन धर्म स्वीकार किया था। इस प्रकार से जो है चंद्रगुप्त मौर्य की पूरी बातें आपको पता चल गई जो जो हमें पता है। फिर उसके बाद में आता है बिंदुसार। बिंदुसार जो था चंद्रगुप्त का के बाद जो है उसका पुत्र था बिंदुसार। बिंदुसार चंद्रगुप्त का पुत्र था, वह जो है शासक बना। ठीक, ये शासक बन गया। अब इसको जो है इसका एक और नाम पूछा जाता है आपसे। इसका नाम था जो इसने अपने आप को उपाधि दे ली थी, उपाधि क्या नाम था इसका? अमित्रघात। अमित्रघात का मतलब क्या होता है? शत्रुओं का नाश करने वाला, शत्रुओं का नाश करने वाला, करने वाला। ठीक, ये जो है इसके ने अपना एक उपाधि अपने आप को दी थी, अमित्रघात, शत्रुओं का नाश करने वाला। बिंदुसार ने जो है कब तक शासन किया? इसने दो सौ अट्ठानबे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक शासन किया। इसने जो है राजगृह को, राजगृह को मगध की राजधानी बताया था। मगध की राजधानी कौन थी? राजगृह थी। ठीक, उसके बाद में लास्ट में जो है सीरिया के राजा एंटियोकस ने डायमेकस तथा मिस्र की एक राजा टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस ने डायनोसिस नामक राजदूत मौर्य दरबार में भेजा। ये चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं कि ये ये राजदूत जो हैं किसने जो है भेजा था, किसके दरबार में भेजा था, तो ये चीज़ आपसे पूछी जाएगी। बिंदुसार के बारे में कोई और बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं पूछी जाती हैं। बिंदुसार के बारे में अमित्रघात के बारे में पूछा गया हुआ है और ये ये जो राजदूत आए थे कहाँ से आए थे, ये चीज़ें पूछी जाती हैं। इसके बाद में हम आए आते हैं samratashok, जो सबसे ज़्यादा जिनके बारे में पूछा जाता है और सबसे ज़्यादा चीज़ें नोन फैक्ट इनके बारे में ही हैं, तो इसलिए जो है इनके बारे में सबसे ज़्यादा पूछा भी जाता है और हमारे टॉपिक में भी स्पेशल जो है samratashok का नाम दे भी रखा है। ठीक, चलिए शुरू करते हैं हम इनके बारे में जानना। बिंदुसार की जब मृत्यु हो गई तो उनके ही पुत्र थे कौन? samratashok जो है मौर्य साम्राज्य का शासक बना। अशोक ने जो है कब से शासन की, इन्होंने जो है शासक कब बना? दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व, ईसा पूर्व जो है शासक बना, शासक बना। ठीक, फिर जो है इसका लेकिन राज्याभिषेक कब हुआ? राज्याभिषेक इसका विधि विधिवत जो है राज्याभिषेक 269 ईसा पूर्व में हुआ। ठीक, उस शासक ये बन गया था, लेकिन विधि विधान के साथ में इस टाइम पे इसका राज्याभिषेक हुआ। बिंदुसार के समय जब बिंदुसार इनके पिताजी जो थे, तब उस टाइम पर अशोक जो है अवंतिका का राज्यपाल था। उस टाइम पर इन्होंने ये जो है अवंतिका का राज्यपाल, अवंतिका का दूसरा नाम पूछा जाता है उज्जैनी है। अवंतिका का दूसरा नाम क्या था ये पूछा जाता है आपसे, उज्जैनी उसका दूसरा नाम था। अशोक ने जो है तक्षशिला में उस टाइम पर विद्रोह हुआ था, जो इसको भी बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से निपटाया कर लिया था उसका शांतिपूर्वक ढंग से। जो है तक्षशिला का विद्रोह जो है दबाने में यह सफल रहा था। अशोक के अभिलेखों में उसे जो है क्या क्या कहा गया है, देखिए ये उसके नाम हैं, दे, देवानापीय, फिर देवानापीयदिश, फिर राजा, यह सब उपाधियों से सम्मानित किया गया है अशोक के अभिलेखों में उसे। फिर उसके बाद में हम जो है जानते हैं मास्की और तथा गुर्जरा के अभिलेख में दो अभिलेख और भी हैं, ठीक, मास्की तथा गुर्जरा, यह जो दोनों अभिलेख हैं इनमें जो है उसका नाम अशोक मिलता है। अशोक कहाँ पर मिलता है उसका नाम? मास्की तथा गुर्जरा अभिलेख में। यहाँ अभिलेख भी लिख दें, इसका आप जो है स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं जिसमें आपको चीज़ें याद रहे, ठीक। अभिलेख, अभिलेख, ठीक, अभिलेख हो गया, ठीक, ये चीज़। अब इस तो अशोक को मास्की तथा गुर्जरा अभिलेख में जो है अशोक कहा गया है, ये चीज़ हो गई। इसके बाद में जब पुराणों में पूछा जाता है आपसे कि पुराणों में जो है अभिषेक, अभिषेक कह रहा हूँ सॉरी, पुराणों में जो है अशोक को क्या कहा गया है? पुराणों में इसको अशोक वर्धन कहा गया है। पुराणों में, पुराणों में इसका नाम है अशोक वर्धन, वर्धन, ठीक, ये हो गया। ये सारी चीज़ें जो है इम्पोर्टेंट थी। इसके बाद में जो है अपने शासन के आठवें वर्ष में अशोक ने कलिंग पर आक्रमण किया था। कब किया था कलिंग पर आक्रमण? आठवें वर्ष। आठवें वर्ष में जब ये शासन कर रहा था, जब से शासन करना शुरू किया था, तब से ये आठवें वर्ष में दो सौ इकसठ ईसा पूर्व जो है इसने कलिंग पर आक्रमण किया। इस युद्ध में जो है ये विजयी तो हो गया था, ठीक, लेकिन जो है कलिंग इसका पहला और आखिरी युद्ध था, पहला युद्ध और अंतिम युद्ध था। इसके बाद इसने जो है युद्ध करना त्याग दिया था। और अशोक की लगभग जो है कब मृत्यु हुई? सैंतीस वर्षों तक इसने शासन किया, वर्षों तक शासन किया और इसकी मृत्यु दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व हो गई, मृत्यु हो गई, ठीक। और ये सबसे ज़्यादा फेमस क्यों था? ये जो धम्म लिखा है इसी वजह से जो है धम्म नीति की वजह से ये सबसे ज़्यादा फेमस था नीति, ठीक। धम्म नीति की वजह से जो इतने ज़्यादा प्रसिद्ध हैं वो धम्म नीति की वजह से ही है। अपनी प्रजा के नैतिक उत्थान के लिए अशोक ने जो है आचारों की एक संहिता प्रस्तुत की थी, इसी को ही जो है धम्म कहा जाता था, आचारों की संहिता, ठीक, ये प्रस्तुत की थी, इसी के में को जो है धम्म कहा जाता है। अशोक ने धम्म की जो परिभाषा दी है वह राहुलोवाद सूक्त से ली गई है। किससे ली गई है? राहुलोवाद सूक्त, ये मैं आपको एकदम फैक्ट क्यों बताता हूँ। फिर आगे देखते हैं हम, राज्याभिषेक के बारहवें वर्ष में अशोक जो है निकाली सागर गया, वहाँ पर जो है उसने कनक मुनि के स्तूप का आकार बनवाया। ये जो है बढ़वाया, बनवाया नहीं होगा यहाँ बढ़वाया होगा, ठीक, बना पहले से था, ठीक, आकार बढ़वाया, ये चीज़ था। धर्म में अनुशासन के लिए अशोक ने अपने राज्यारोहण के तेरहवें वर्ष में धर्म महामात्यों की नियुक्ति की। जो है धर्म की नीति सही से चले उसके लिए उसने धर्म महामात्यों की नियुक्ति की। राज्याभिषेक से संबंधित एक लघु अभिलेख में या शिलालेख में शिलालेख में अशोक ने अपने को बुद्ध शाक्य कहा है, ये भी एक नाम में हो गया। अब देखिए इसमें क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा कि किसमें जो है उसने अपने आप को बुद्ध शाक्य कहा है, लघु शिलालेख में कहा है उसमें, ठीक, राज किससे संबंधित था वो, राजाभिषेक से संबंधित था। ये सब चीज़ें आपसे इस तरह से पूछी जाती हैं। फिर आगे जो है देखते हैं इसके अभिलेखों के बारे में जानते हैं। अशोक के जो अभिलेख हैं वो चार प्रकार के हैं। कौन कौन से हैं? एक जो है एक नंबर लिख लीजिए, शिलालेख पाए जाते हैं इनके। दूसरे नंबर पे हैं लघु शिलालेख, लघु शिलालेख। फिर उसके बाद में जो है तीसरे नंबर पे इनके स्तूप लेख, और फिर चौथे नंबर पे जो है इनके जो है अन्य अभिलेख हैं, अन्य अभिलेख। इस चार तरीके से इनके बारे में हमें जानकारी यहाँ प्राप्त होती है इन्हीं से ही। अशोक के जो है चार अभिलेख जो है चार भाषाओं में मिलते हैं। कौन कौन सी भाषा है वो? प्राकृत, ईरानी, उसके बाद में आरमाइक, आरमाइक और पाली भाषा में, चार भाषाओं में इसके अभिलेख प्राप्त होते हैं। ये चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी कि इसमें ऑप्शन इस तरह से दे दिया जाएगा, तो ये चीज़ में एक लैंग्वेज गायब करके दूसरी लैंग्वेज दे देंगे कि आप बताइए कौन सी इसमें लैंग्वेज नहीं थी। और जो है इसमें जो है ये चारों के लिए लिपि जो है कौन कौन सी थी? आरमाइक लिपि में लिखी जाती थी, आरमाइक, और फिर यूनानी, यूनानी लिपि, फिर उसके बाद में जो है ब्राह्मी लिखी, ब्राह्मी लिपि, और लास्ट में आपकी खररोष्ठी लिपि। ठीक, ये सारी लिपियां हैं किन में किन में लिखी जाती थी, ईरानी, ठीक, फिर उसके बाद में आरमाई के नाम से ही आपको पता चल रहा है, ठीक, ब्राह्मी। अब इसको जो है आप हमें बताइएगा कौन सी लिपि जो है पाली भाषा के लिए है, कौन सी प्राकृत भाषा के लिए है। इसको मैंने इससे पहले एक लेक्चर में बताया भी हुआ है। और इनकी जो लिपियां हैं, इनकी जो, जो है सबसे ज़्यादा अभिलेख जो है ब्राह्मी लिपि का जो है, अन्य अभिलेख जो हैं वो सब ब्राह्मी लिपि में इनके जो है प्राप्त हुए हैं। ठीक, एक जो है इनका जो है प्राप्त मान, नाम बता देते हैं आपको, मान सेहरा और शाहबाजगढ़ी।
से जो प्राप्त अभिलेखों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग हुआ है, इन दोनों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है, ठीक, ये चीज़ है। उसके बाद में कांधार अभिलेख मिला है हमें, कंधार, उसमें जो है यूनानी और आरमाइक, ये इसको एक साथ कर देते हैं, यह जो है इसमें मिला हुआ है कांधार का, ठीक, इस लिपि में मिला हुआ है। और उसके बाद में जो बाकी सभी अभिलेख हैं उनमें जो है ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। अशोक के जो सबसे पहले अभिलेख जो हैं उनको जो है सबसे पहले ब्रिटिश इतिहासकार थे जेम्स प्रिंसेप, इन्होंने जो है 1835-36 में अशोक के सब अभिलेखों को सबसे पहले पढ़ा था, अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था, लेखों को पढ़ा, ठीक, ये चीज़ें हो गई। ये जितनी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं सब उसको आपको बताए दे रहा हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो और आपके लिए यूज़फुल लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को। फिर जो है इनके शिलालेख के बारे में जान लीजिए। अशोक के चौदह शिलालेखों की रचना की, इसमें आठ कौन कौन से हैं? शाहबाजगढ़ी जो है पाकिस्तान, धौली उड़ीसा, जौगढ़ उड़ीसा, येर्रागुड़ी आंध्र प्रदेश, मानसेहरा पाकिस्तान और कालसी देहरादून में और सोपारा महाराष्ट्र एवं गिरनार जो है सौराष्ट्र में मिलते हैं अभिलेख। इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है। फिर इनके जो लघु शिलालेख हैं, लघु शिलालेख कहाँ कहाँ मिलते हैं? इनके तेरह हैं। सराय ब्रह्मगिरी, सिद्धपुर, अहरौरा, रूपनाथ, गुर्जरा, बैराट, मास्की, गावीमत और पालकी गुंडू, रजूल मंडगिरी, जंटी रमेश्वर एवं येर्रागुड़ी, इन जगहों पे इनके जो हैं लघु शिलालेख प्राप्त होते हैं। फिर इनके स्तूप लेख की बारी आती है। स्तूप लेख कहाँ कहाँ पे? रामपुरवा, इलाहाबाद, लौरिया, अरेराज, दिल्ली टोपरा, दिल्ली मेरठ एवं लौरिया नंदगढ़, नंदनगढ़, इन जगहों पर इनके स्तूप लेख मिलते हैं। फिर इनके जो अन्य अभिलेख हैं वो बराबर, रुमिनदेई, इलाहाबाद, निगली सागर, रांची और सारनाथ और वैराट, इन जगहों पर इनके जो हैं अन्य अभिलेख प्राप्त होते हैं। अशोक का प्रथम अभिलेख जो है 1750 में दिल्ली दिल्ली में किसने खोजा था? टी फैन थेलर ने, ठीक, इन्होंने जो है इसका सबसे पहले खोजा था इनका अभिलेख, ठीक, सबसे पहले 1750 में। अब इसके बाद में जो है इनके प्रथम जो पूछे जाते हैं किसके शिलालेख के बारे में, उसके बारे में आपको बता दे रहे हैं। प्रथम शिलालेख के बारे में क्या-क्या दिया हुआ है? पशु बलि, गोष्ठियाँ, गोष्ठियाँ, गोष्ठियों के बारे में बताया गया है। फिर आनंद, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो पूछी जाती है, आनंदपूर्ण समारोह जो आजकल सब लोग बहुत करते हैं, उनका जो है निषेध का निषेध इसमें बताया गया है। ठीक, ये चीज़ हो गई इंपॉर्टेंट आपकी। फिर उसके बाद द्वितीय शिलालेख जो है, द्वितीय शिलालेख में अशोक ने सातीय पुत्र पुत्र केरल पुत्र केरल पुत्र, चोल, पांड्य, श्रीलंका और फिर एंटीयोक जो है आदि का उल्लेख किया है इसमें, आदि का उल्लेख। फिर उनके तृतीय शिलालेख में क्या है? तृतीय शिलालेख में अशोक ने युक्त, राजुक और प्रादेशिक नाम नामक अधिकारियों और उनके कार्यों का उल्लेख किया है। कौन कौन से अधिकारी हैं? युक्त, राजुक और प्रादेशिक अधिकारी। प्रादेशिक नामक अधिकारियों का उल्लेख और उनके कार्यों का उल्लेख इसमें मिलता है हमें, कार्यों, ठीक, इनका जो है इनके कार्यों का उल्लेख मिलता है। फिर आपसे पूछा जाता है ग्यारहवें शिलालेख के बारे में। ग्यारहवें शिलालेख में इनके जो है धम्म, ठीक, धम्म की व्याख्या है इसमें, इसलिए ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है धम्म की व्याख्या। फिर उसके बाद इनके जो तेरहवें शिलालेख है, तेरहवें शिलालेख को तो इतनी बार आप पूछा गया है कि कुछ कहने की बात नहीं, कलिंग विजय के बारे में है इसमें, ठीक। फिर उसके बाद में जो है एक पृथक शिलालेख है। पृथक इस तरह होगा, पृथक शिलालेख में जो है समस्त प्रजा मेरी संतान है, इन्होंने एक बार ये बात बोली है, उसमें लिखी है, समस्त प्रजा मेरी संतान है, इस वजह से ये जो है इनका पूछा जाने वाला क्वेश्चन है ये, ठीक, समस्त प्रजा मेरी संतान है, ये इन्होंने कहा है। फिर इसके बाद में जो है रुम्मिनी देई स्तंभ जो है, इसके बारे में क्या है, इसमें जो है लुम्बिनी यात्रा के बारे में है, लुम्बिनी यात्रा का वर्णन है। जब आप कोई भी paper question paper old year देखेंगे तो आप जो इस वीडियो में जितनी चीज़ें पा रहे हैं सब में से देख लीजिएगा, आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे ज़्यादातर, मैक्सिमम जो है आपको इससे अलावा बाहर की चीज़ें नहीं पूछी जाएंगी। फिर उसके बाद निगली सागर स्तंभ है, इसमें जो है अशोक द्वारा जो है कनक मुनि स्तूप के दर्शन का वर्णन किया गया है, कनक मुनि स्तूप दर्शन, ठीक, निगली सागर स्तंभ में। उसके बाद में 236 ईसा, ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हो गई। 236 ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु के बाद जो है मौर्य साम्राज्य पे बहुत सारे और अन्य शासकों ने शासन किया, पर वह जो हैं ज़्यादा इस तरह से सफल नहीं हुए और उनकी कोई ऐसी बहुत अच्छी नीतियाँ नहीं थी, इसलिए हम उनके बारे में नहीं इम्पोर्टेंट है, नहीं पढ़ते हैं। फिर उसके बाद में एक सौ पचासी या एक सौ ईसा पूर्व में पुष्यमित्र शुंग ने बृहदत्त की हत्या करके मौर्य वंश का शासन समाप्त कर दिया। मगध मगध में एक नए वंश शुंग वंश की स्थापना की। किसने की थी? पुष्यमित्र शुंग ने बृहदत्त। बृहदत्त जो होगा, फिर इस तरह से हमें पता चला कि बृहदत्त जो है अंतिम मौर्य शासक था। ये भी आपसे पूछा जाता है, अंतिम मौर्य शासक कौन था? बृहदत्त। बृहद्रथ। ठीक, ये हो गया ये सारी चीज़ें। अब जानते हैं यहाँ की सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक स्थिति के बारे में हम। मौर्य काल में भारत की सामाजिक स्थिति बहुत ही अच्छी थी। वर्ण व्यवस्था तथा वर्णाश्रम व्यवस्था पूरी तरह स्थापित हो चुकी थी। अर्थशास्त्र में चार किसने लिखा है बताया था आपको, कौटिल्य ने। ठीक, चार वर्णों का उल्लेख है, जबकि मेघनथीस सात जातियों के बारे में बताता है। इसने अपनी किताब में सात जातियों के बारे में बोला है। मौर्य काल में बहु विवाह प्रचलित था। स्त्रियों को केवल पुनर्विवाह की अनुमति थी। नियोग प्रथा का भी प्रचलन था। मौर्यकालीन समाज में वैश्यावृत्ति का प्रचलन था। वैश्याएं गुप्तचरों का कार्य भी करती थीं। मौर्य काल में दास प्रथा की थी, किंतु दासों से बहुत अच्छा व्यवहार किया जाता था। मेघनतीस लिखता है कि मौर्य काल में भारत में दास नहीं थे। उसने अपने हिसाब से जो लिखा है वो ये लिखा है। ठीक, फिर मौर्य काल की आर्थिक दशा अच्छी थी। कौटिल्य कौशाम्बी सॉरी पाटलिपुत्र, तक्षशिला, काशी, उज्जैन और तोसली व्यापार के प्रमुख केंद्र थे। इस काल में जो है सबसे ज़्यादा वस्त्र व्यापार व्यवसाय जो है सबसे प्रमुख व्यवसाय था। मौर्य काल में राजस्व का सबसे प्रमुख साधन भू राजस्व था। ये क्वेश्चन एक बार मेरे एग्जाम में आया है कि मौर्य काल में सब राजस्व का सबसे प्रमुख साधन कौन सा था? भू राजस्व था। फिर उसके बाद में मौर्य काल में ब्राह्मण धर्म को ही संरक्षण प्राप्त था, किंतु अशोक के काल में बौद्ध धर्म प्रमुख धर्म बन गया था। ठीक, फिर उसके बाद में अपने जीवन के अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म अपना लिया। कौन सा धर्म अपनाया था अंतिम समय में? जैन धर्म। अशोक का पौत्र और कुणाल का पुत्र संप्रति जैन धर्म का अनुयायी था। जैन धर्म का यह अनुयायी ये भी था। फिर आगे जान लेते हैं यहाँ की राजनीतिक एवं प्रशासनिक स्थिति। मौर्य साम्राज्य संघीय एवं एकतांत्रिक था। सत्ता की सर्वोच्च शक्ति किसमें निहित थी? सम्राट में। अशोक के काल में तीन अधिकारियों का वर्णन हमें प्राप्त होता है। ये तीन अधिकारी युक्त, रजुक और प्रादेशिक थे। फिर उसके बाद अशोक के बारहवें शिलालेख में तीन और अधिकारियों के नाम मिलते हैं। कौन? धम्म महामात्य, इथिक्य महामात्य और ब्रज भूमिक महामात्य। ये चीज़ें जो हैं, ये अच्छा पेपर अगर बनाया जाता है तो उसमें ये चीज़ें ही आपसे पूछी जाती हैं कि कौन-कौन से अधिकारियों का वर्णन है, किस अभिलेख अभिलेख में जो है शिलालेख में अधिकारियों के नाम मिलते हैं, क्या-क्या थे, इसमें से कौन सा नहीं है। और अच्छा टफ बनाना होगा तो इसमें से नहीं है पूछ लेंगे। धम्म महामात्यों की नियुक्ति अशोक ने अपने शासन के तेरहवें वर्ष में की थी। यह सभी प्रकार के धार्मिक मामलों का प्रमुख होता था।
एथिक के महामात्य क्या होता था? स्त्रियों के नैतिक आचरणों की देखभाल करता था, देखरेख करता था। चंद्रगुप्त मौर्य के समय मौर्य साम्राज्य में चार प्रांत थे। कौन कौन से? अवंती राष्ट्र, राजधानी उसकी क्या थी? उज्जैनी। ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। उत्तरापथ राजधानी तक्षशिला, दक्षिणापथ राजधानी उसकी सुवर्णागिरी और मध्य देश राजधानी उसकी पाटलिपुत्र थी। अशोक के समय मौर्य साम्राज्य में पांचवें प्रांत कलिंग की स्थापना हुई। तोसली इसकी राजधानी थी। कलिंग की राजधानी तोसली और ये मध्य देश की पाटलिपुत्र, दक्षिण पंथ की सुवर्णगिरी। ठीक, ये चीज़ें पूछी जाती हैं। आगे जानते हैं इसके बारे में। मौर्य साम्राज्य में जो है सम्राट शासन का सर्वोच्च पदाधिकारी एवं सेना नायक था। सम्राट की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी। मंत्रियों के लिए तीर्थ का प्रयोग किया जाता था। चंद्रगुप्त के समय चार प्रांत थे। प्रांतों के प्रमुख को राज्यपाल कहा जाता था। ठीक, फिर मौर्यों के में मौर्य काल में प्रांत जनपदों में विभाजित थे, जिनकी चार श्रेणियां थीं: स्थानीय, द्रोणमुख, खारवटिक और संग्रहण। जनपद का प्रधान अधिकारी प्रदेश प्रवेशता, संग्रहण का प्रधान अधिकारी कौन होता था? गोप होता था। गोप के ऊपर जो है स्थानिक तथा स्थानिक के ऊपर नगराध्यक्ष का पद था। ये सारी चीज़ें भी पूछी जाती हैं आपसे। फिर मैग्नथीस के अनुसार जिलाधिकारियों को एग्रोनोमोई कहते थे। मैग्नथीस ने अपने किताब में इसको लिखा है। नगर प्रशासन से संबंधित कई समितियां थीं जिनमें पांच पांच सदस्य होते थे। ये समितियां इस प्रकार थी: जनगणना समिति, शिल्प एवं औद्योगिक समिति, वस्तु निरीक्षण समिति, वाणिज्य समिति, कर समिति और विदेशिक समिति। ये सब समितियों के नाम हैं। फिर उसके बाद में मौर्य साम्राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई ग्राम थी। ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मौर्य साम्राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई क्या थी? ग्राम थी। ग्राम का ग्राम का प्रमुख प्रशासनिक पदाधिकारी ग्रामणी कहलाता था। ये भी एक बार पूछा गया क्वेश्चन है। न्याय का सबसे बड़ा अधिकारी, मैंने सारे फैक्ट इसमें आपको जो भी शामिल किए हैं सब जो है पूछे जाने वाले क्वेश्चन और पूछे गए हैं क्वेश्चन वही शामिल किए हुए हैं, तो इनको आप पढ़ लेंगे तो मेरे पूरी उम्मीद है कि आपका इसमें से कोई क्वेश्चन जो भी एक दो सौ नंबर का आएगा वो कभी नहीं छूटेगा। ग्राम सभा सबसे छोटा न्यायालय थी। न्यायालय दो प्रकार के होते थे, धर्मस्थली तथा कंटक शोधन। धर्मस्थली दीवानी न्यायालय तथा कंटक शोधन जो है फौजदारी न्यायालय था, कंटक शोधन। फिर गुप्तचरों का गूढ़ पुरुष कहा कहते थे। गुप्तचर दो प्रकार के होते थे, संस्था और संचार। संस्था जो है वर्ग गुप्तचर एक ही स्थान पर रहते थे और संचार गुप्तचर जो हैं वो घूम घूम के कार्य करते थे। ये नाम से भी आपको पता चल रहा होगा, संस्था एक जगह रहती है, संचार जो है इधर उधर भागा करता है। फिर जो है ये चीज़ को आपको पढ़ना रहेगा, एक बार पढ़ लेंगे, इसमें से एक दो चीज़ें पूछी गई हैं, वो चीज़ जैसे सीता अध्यक्ष ये एक बार पूछा गया है, इस तरह से शायद हो सकता है इसमें से पूछा जाए कि कौन कौन जो है कौन सा अध्यक्ष होता था। ये जो है मंत्री जो है प्रधानमंत्री होता था, पुरोहित, सेनापति, युवराज, दाता, राजकीय कोष का अध्यक्ष, समाहर्ता, कर का संग्राहक, दो राज दरबार, सीमा, राजकीय का संरक्षण, ये सब चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद में जो है ये देखिए, कोषाध्यक्ष, कोष का प्रबंधक, आकार अध्यक्ष, खानों का अधिकारी, फिर उसके बाद में जो है स्वर्णाध्यक्ष, स्वर्ण विभाग का अध्यक्ष, इस टाइप से ये सारी चीज़ें एक बार आप पढ़ लीजिएगा। वो अध्यक्ष जो है पशु विभाग का अध्यक्ष था, ठीक, ये सब चीज़ें जो हैं आप एक बार पढ़ लीजिएगा। तो इसमें से भी अगर होगा इसको पढ़ लीजिएगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, आधे से ज़्यादा तो जो है वो चीज़ें जो हैं नाम के हिसाब से आपको ऐसे ही क्लियर हो जाएंगी, ठीक। तो फिर मिलेंगे अब हम अगले वीडियो में। इस तरह से आपको इसमें मैंने ये कंप्लीट कर दिया है, पूरी कोशिश करता हूँ, कर रहा हूँ कि आपका हिस्ट्री का सिलेबस कंप्लीट कर दूँ। मिलेंगे अब अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो कृपया इसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और दूसरों को किसी न किसी ग्रुप में शेयर कर दें, जिससे जो है बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और लोगों की भी, ठीक। मिलेंगे अब अगले वीडियो में, जब तक के लिए पढ़ते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।